गैस मेरे हाथ में देख सकते हो Redmi Note 13 Pro Plus जो इंग्या में लाँच होने वाला है 4 January 2024 में उससे पहले में आप लोकों के लिए लेकर आगया हूँ इसका फूल रिव्यू क्योंकि इस पॉन को मैंने यूज करो आपका 7 गेश से ज्यादा क्या है तो इसलिए मुझे पता चल एक स्बून में क्या अच्छा पुरा ही रहने वाल है जो देखने में काफी अच्छा रहने वाले और बैक स्क्राइब में त्रिपूल कैमेरा का स्थेक्टा आप लेगे फ्लास और या पर रेगमी का लोगो भी देखने को मिल जएगा ये फोन फ्लाइब डीजन के साथ आने वाले और एफोन इतना ज्यादा मोटा नहीं होने व आप गिस्प्ले के साथ आने वाले तो देखा जेतों ये फिट लोग प्रोभाइट करी काफी तगड़ा सा बात करता अब गिस्प्ले के बार में इस फोन में काफी तगड़ा सा इस फोन में ये आप 6.67 इंच एफेसगी प्लास रेजुलेशन का ओएले डिस्प्ले देखने को मिल जाएगा ओविसली ये पर काफ डिस्प्ले रहने वाला है एक चीज मेरे को काफी अच्छा लगा भाई ये फिवान टो एंक्या स्मूथ रिप्रेस रहने वाला है जब मैंने स्कॉलिंग बैगरा किया जो एक्सप्रेंस मेरे को देखाई दे था काफी बढ़ी अच्छा लगा था और फोन को जब मैंने आउट्टोर में यूंकि बाहर में लेकर यूच क्या था उससी केंभी मेरे को पॉब्लम नहीं लगा था और जो ब्रैटनस भी काफी आच्छा रहने वाला है इस्पोन में में पिर फींगेश प Tucson काफिया slight ज़लदी जल्दी यहां फिंगेश पर फिंगेरपी इन सेंसर काम हो रहा है और बात करते है ब अगरे ऑपने भाईू के शेशिए देब जो अब होने बाहर में आपके लिए काइसा होने वाले अपियुसेग अपियो चिपे नहीं और इस पून में जब मैंने BGM को प्ले किया था है अच्छी तरीके से BGM को प्ले कर पायता है उसे क्याम लाइक फ्रेम डप कुछ भी नहीं देखा देता है अच्छा मिल जाएगा इस पून में और मेरे पास है 12GB RAM के साथ 256GB को चैप में नौरमाली यूज बैगराब भी किया था अच्छी तरीके से इस पून को यूज कार पाय था उसे जिए मेरे को पॉबलम नहीं लागाता नौरमाल यूज के लिए अच्छा होने वाला है बातकर तब कैमरा के बार में जो कि इस पून का सबसे बड़ा हाइलेक्ट फीचर से भाई 200MP का मेन सेंसर रहने वाला है बैकसाइड में और 8MP का अल्टरा वाइट एंग लेंस एंड 2MP का या पे डेप सेंसर सेल्पी में मिल जाएगा 16MP का सेल्पी कैमरा बैक एंड फॉंट दोनों में आप पोर के थाट के एपस में वीडियो को रेकॉर्ट कर सकतों और जो फीडियो का क्वाइड का अच्छा लगा मेरे को आप लोगों को काइसा लाग रहा है वह आप मुझे कमंड में बता सकतों असल भी प्रेक्टर का अच्छा कामरा क्वाइड के यहां पर रेकमीन हम लोगों को प्रोभाइड करें अब इसलिए मैं कहने बालो कामरा यहां पर अच्छा मेल जाएगा बात करता है बैकरी बेकप के बारे में यहां पर 5000 में इसकी बैकर रहने वाला है जल्दी इस्पून को चार्ज कर पाओगे क्योंकि यहां पर 120 वाट का फास्ट चार्जन मिल जाएगा बॉक्स के अंदर इसलिए आप इस्पून को जल्दी चार्ज भी कर सकतों बात करता आदा स्पीचर्स के बारे में आदा सारे फीचर्स आपको इस्पून में मिल जाएगा जैसे के आई पी 6 की एक रेकिंग के साथ आने वाले थोड़ा सा वाटर फूब भी होने वाला है और यह पर डूएल स्कीट्टो स्पीगर भी मिल जाएगा ओटिल जी को भी स स्पीचर्स हगें बात कर तो ऑवी तक नहीं लॉँच हो है 4 जानुरी 2024 में लॉंच हो जाएगा मुझे तो लगता है ऐसे आपको क्या लागता है क्यों उन्हों में बडा और आप मुझे कह 1969 में वाला है वो आप मुरम ब security में बता साकतो उम्हिद करता है अशकर वीग यह आपको थोड़ा पसंद आ रहा है और अगर आपको वीग पसंद आ रहे तो एक लाइक कर दो और अगर अगर अब तक चैनल को सब्सक्राइब करके साइड में जो वेल अजो वीडियो आपके पास तुरह पहुंच जाए तो इस वीडियो में